Hey all right and welcome to all in today's the Hindu newspaper analysis. Daily के बेसिस पे कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस करते हैं और हम फोकस कर रहे हैं UPSC 2022 जो कि होने वाला है फिफ्थ जून को। जैसा हमने आपसे प्रॉमिस भी किया था कि टेंथ ऑफ नवंबर से आपको ऑल ओवर इंडिया में जितने न्यूज़पेपर एनालिसिस होता है, सबसे पहले द हिंदू का एनालिसिस आपको PR publication चैनल से देखने को मिलेगा। तो कंप्लीट न्यूज़पेपर तो मिलेगा ही मिलेगा, उसके साथ साथ हर एक पर्टिकुलर न्यूज़ को हम नोट्स के साथ डिस्कस करेंगे ताकि आपके नोट्स बन बनाए प्रिपेयर हो जाएं, आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला तो सेक्शन हमारा यही रहता है, पूरे न्यूज़पेपर में जो हाईलाइटेड न्यूज़ हैं जो हमारे काम की और जिनके साथ साथ हम general studies paper one to four plus prelims की न्यूज़ डिस्कस करेंगे नोट्स के फॉर्म में, राइट। सबसे पहला क्या है फिर, एफसीआरए अभी मॉनिटर कर रही है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, तो एमएचए को डिस्कस करेंगे। और ये फॉरेन फंड एनजीओ के लिए क्यों मॉनिटर इतने ज़्यादा किए जा रहे हैं, मेंस एनालिटिकल इसमें भी करेंगे। उसके साथ यूनाइटेड किंगडम ने कोवैक्सीन को क्या कर दिया, अपनी लिस्ट में इंक्लूड कर दिया है, क्यों किया है ये हम डिस्कस करेंगे और भारत को क्या फ़ायदा हुआ इसको ये डिस्कस करेंगे। यहाँ पर से हम डिस्कस करेंगे गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव ये क्या है और इसका थर्ड एडिशन किसने होस्ट किया, ये सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर डिस्कस हो जाती है। आप दिल्ली में रहते हैं तो डेंगू से बचिए, डेंगू से रिलेटेड साइंस से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो डेंगू इसमें डिस्कस करेंगे। एयर क्वालिटी इंडेक्स, उसके बाद यहाँ पर दो न्यूज़ एयर क्वालिटी इंडेक्स से हैं, इसको भी डिस्कस हम करने वाले हैं। मुल्ला पेरियार जो डैम है वो कहाँ है, आपसे डायरेक्टली स्टेट पूछा जा सकता है, वो है केरला में, बट मेंटेन कौन कर रही है, तमिलनाडु। उसके बाद कुछ एडिटोरियल्स हैं जो हम डिटेल में करेंगे। इंडिया और श्रीलंका का फिशरमैन इशू तो आपको पता है, बट इंडिया और पाकिस्तान का फिशरमैन इशू भी है, वो हम डिस्कस करेंगे। यूपी पुलिस किस तरह से लखीमपुर केस में डिस्कस कर रही है, सुप्रीम कोर्ट ने किस तरह से डायरेक्शन दिया है, इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम हमें चलाना चाहिए वो डिस्कस करेंगे। एनएसए अजीत डोभाल के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर वर्ल्ड लेवल की न्यूज़, फिर है आपकी बिजनेस न्यूज़। बांग्लादेश ने अपने फॉर्मर चीफ जस्टिस को ग्यारह साल के लिए जेल में डाल दिया, ये सब हम डिटेल में डिस्कस करेंगे वर्ल्ड पेज के न्यूज़ में। हमारे वीडियो का आज से दूसरा सेक्शन रहेगा, जितने भी नोट्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं उनको बताना। सबसे पहला point ministry of home affairs पूरा डिस्कस करेंगे। दूसरा है एफसीआरए यानी कि फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010 और इसकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी। तीसरा है जीएमसी यानी कि थर्ड एडिशन है गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव का, और उसके बाद है डेंगू के बारे में डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स। ये सब आज के नोट्स होंगे। हमने हाईलाइटेड न्यूज़ देख लिए, नोट्स देख लिए, अब हम डिटेल में डिस्कस करते हैं पूरा न्यूज़पेपर। बट उससे आगे बढ़ने से पहले, एनालिसिस शुरू करने से पहले आप लोगों को एक आंसर देना है। अब से हम स्टैटिक प्लस करंट या geography बेस्ड एक क्वेश्चन देंगे और सभी लोगों को, आप यहाँ तक पहुँच चुके हैं, वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। दूसरा, जितने भी कमेंट, यूट्यूब का एल्गोरिथम है, जितना आप लाइक करेंगे कमेंट करेंगे उतना ही ये वीडियो प्रमोट होगी। नाउ बात करते हैं आज के क्वेश्चन जो सभी लोगों ने आंसर करना है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सा संविधान में कौन सा अमेंडमेंट एक्ट मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहलाता है? मतलब एक ऐसा सुधार किया गया हमारे संविधान में जिसमें मेजर मेजर जो पॉइंट है वो लिए गए, जुडिशियल रिव्यू का, फंडामेंटल ड्यूटीज़ का, ठीक है, ये सब चीज़ें हैं। तो कौन से अमेंडमेंट एक्ट को, कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है? ऑप्शन है आपके forty first amendment act, forty second amendment act, forty third amendment act और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट। आपको UPSC answer writing analysis notes आपको कहाँ से मिलेंगे? आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन जाना है और उसमें सर्च करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। यहाँ पर सभी नोट्स आपको मिल जाएंगे। अगर ये डायरेक्टली चैनल नहीं मिलता तो टेलीग्राम में हम लिंक दे देंगे, आप डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे टेलीग्राम का, आप डायरेक्टली वहाँ से भी विजिट कर सकते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों को एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, pr publication के दो बैच चल रहे हैं और सिर्फ लास्ट के पाँच दिन बचे हैं गारंटीड 60 बैच को लेकर। 15 नवंबर से शुरू होने वाला है। सभी लाइव क्लासेज होंगे, तेरह मंथ के करंट अफेयर की मैगजीन होगी, प्लस पाँच जीएस के सब्जेक्ट, PRELIMS के exclusive notes, plus ethics, disaster management, prelims plus mains करवाया जाएगा। डेली रात को साढ़े आठ बजे लाइव होगा। तो आप UPSC 2022 का बैच ज्वाइन कर सकते हैं। Two thousand four hundred ninety nine rupees price है अभी के लिए। और दूसरा हमारा प्लान है ईयरली प्लान, जो सिर्फ नोट्स चाहते हैं the hindu newspaper के, वो आप ईयरली प्लान ले सकते हैं, जिसमें और अगर आप हमारा UPSC गारंटेड 60 बैच लेते हैं तो उसमें ईयरली प्लान, सी सेट की वीडियोस, ये सब इंक्लूड होंगी। डिस्क्रिप्शन में गारंटेड 60 बैच के बारे में ज़्यादा डिटेल आपको मिल जाएगी। दूसरा, आप डायरेक्टली भी कॉल कर सकते हैं इनरोल करने के लिए। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर Google pay, phone पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है, हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़ डिस्कशन। सबसे पहले वाई इज एम एच ए यानी कि ministry of home affairs tasked to monitor foreign funds for N H A, ask supreme court. अभी क्या कहा गया, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सरकार से ये पूछा गया कि सरकार ये बताइए हमें, सरकार मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये बताइए हमें, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को क्यों ये बोला गया कि आप एनजीओ को जो फंड आते हैं ना, जैसे मैं कहूँगा पाकिस्तान से फंड आया, अमेरिका से फंड आया, कनाडा से फंड आया, मजाक कर रहा हूँ अभी ये एक पंजाबी मूवी देखी तब कनाडा कनाडा बोल रहे थे, तब मैं इसमें ये बोल दे रहा हूँ, ठीक है आपको कि ये तो अंग्रेज की औलाद है, ऐसा नहीं, ठीक है, <laughs> बकेती नहीं। चलिए मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ दूसरी कंट्री की, जर्मनी, पाकिस्तान, कहीं से भी अगर फॉरेन फंडिंग आती है इंडियन बेस्ड एनजीओ को, तो सरकार क्यों मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को टास्क देती है कि आप यार ये फॉरेन फंड जो पैसे आ रहे हैं इनको मॉनिटर तो करो। कहीं ना कहीं ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से पूछा। अब यहाँ पर आईबी इनपुट्स क्या कहते हैं, इंटेलिजेंस ब्यूरो वाले इनपुट ये कहते हैं कि जो ये पाकिस्तान से, जर्मनी से, कनाडा से, अमेरिका से जो फंड आते हैं वो कहीं ना कहीं भारत में यूज़ किए जा रहे हैं ऐसी एक्टिविटी जो डीस्टेबलाइज करेगी नेशनल पीस और सिक्योरिटी, ठीक है। तो यहाँ पर दूसरा ये भी बात कहा गया कि क्यों ये फंड जो है ministry of home affairs regulate कर रही है, ना कि मिनिस्ट्री ऑफ या फाइनेंस डिपार्टमेंट क्यों नहीं कर रहा है, ठीक है। समझ में आ गया। सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्टली सवाल उठाया सरकार से कि जो फंड आ रहे हैं दूसरे देशों से हमारे इंडिया बेस्ड एनजीओ को, वो एमएचए क्यों है, टास्क है, वही मॉनिटर क्यों कर रहा है, फाइनेंस डिपार्टमेंट का काम होना चाहिए ये। अब मैं इसके पीछे रीज़न बताऊंगा कि क्यों एमएचए एफसीआरए फंड को रेगुलेट करता है, ठीक है, फाइनेंस वाला क्यों नहीं करता है। तो इस पर्टिकुलर न्यूज़ को अब किस में आएगा ये, आप जनरल स्टडीज़ पेपर थ्री में यूज़ कर सकते हो, प्लस जनरल स्टडीज़ पेपर टू में इसको यूज़ कर सकते हो, दोनों पेपरों में ये पूछा जाएगा। सबसे पहले बताता हूँ कारण क्यों एमएचए को ये टास्क दिया गया है कि सबसे पहले एमएचए क्या है, रिस्पॉन्सिबल है इंटरनल सिक्योरिटी, बॉर्डर मैनेजमेंट। देखो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स बना है तो वो किसके लिए, जैसे सबसे पहले जो हमारी सरकार बनी थी ना 1947 में, इंडिपेंडेंस के बाद जो हमारी पहली सरकार बनी थी, ठीक है, आज़ाद होने के बाद, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी होम होम अफेयर्स के मिनिस्टर थे। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का जो काम होता है वो क्या होता है, इंटरनल सिक्योरिटी का, बॉर्डर मैनेजमेंट का, सेंटर स्टेट रिलेशन का, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ यूनियन टेरिटरीज का, सीएपीएफ का, डिजास्टर मैनेजमेंट का, ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का काम रहता है। उसके साथ साथ राज्यों को भी हमारा मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स बचाता है एक्सटर्नल एग्रेशन से। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का काम ये रहता है कि इंटरनल सिक्योरिटी को रोकना, मतलब कोई डिस्टर्बेंस, डिस्टेबलाइजेशन हो रहा है तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स काम करेगी। तो यही एक रीज़न रहता है कि यार फॉरेन कंट्रीब्यूशन अगर आ गया, किसी एनजीओ को कोई पैसा देना चाहिए कोई सरकार, या पाकिस्तान से फंडिंग आ रही है, तो जनरली क्या किया जा रहा है, पाकिस्तान फंड कर रही है, एनजीओ को दे देगी किसी। अब एनजीओ का वो पैसा कहाँ यूज़ हो रहा है किसी को नहीं पता, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, इसलिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स क्या करती है, एनजीओ को जो भी पैसा आता है वो मॉनिटर करती है, ठीक है। तो इसके लिए कानून बनाया गया है हमारा एक, ऐसा नहीं कि हवा हवा में एमएचए मॉनिटर कर देती है, उसके लिए कानून है एफसीआरए, यानी कि foreign contribution regulation act. Foreign contribution मतलब जो भा-, भारत से दूसरे देशों से पैसा आ रहा है एनजीओ को, भारतीय एनजीओ को। टॉपिक भी मैंने बताया है, टॉपिक कवर्ड है जनरल स्टडीज पेपर 2 में, राइट। तो जो भी फॉरेन फंडिंग होगी हमारी एनजीओ को, वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर काम करेगी, ये ऑलरेडी हम कर चुके हैं। होता क्या है कि वो फंडिंग या वो पैसा टेररिस्ट या टेररिज्म, जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं उनको प्रमोट करने के लिए बढ़ावा देते हैं, कम्युनल वायलेंस को बढ़ावा देते हैं, तो इसलिए ये एक इंटरनल सिक्योरिटी का मामला है। सो ये एमएचए टास्क है, एमएचए को टास्क दिया गया है कि आप मॉनिटर करो, rather than Reserve Bank of India इसको नहीं करेगी। सिमिलर बात समझ में आ गई बात, ओके। नाउ नेक्स्ट है UK includes Covaxin to its list of vaccines. अच्छी बात है, यूनाइटेड किंगडम तो पहले ये कहता था कि भाई कोवैक्सीन को हम लिस्ट में इंक्लूड नहीं करेंगे और जिसको कोवैक्सीन लगी होगी, आप भारतीय हैं, अगर आप यूनाइटेड किंगडम आते हैं तो आपको 10 दिन का क्वारंटाइन फिर भी रहना पड़ेगा यार, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ ने इमरजेंसी नोट दे दिया, अब यूके ने भी अपनी लिस्ट में शामिल कर लिया, तो एक अच्छी बात है। आ, अगर यूके कोवैक्सीन को अपनी वैक्सीन की लिस्ट में इंक्लूड कर लेती है तो भारत के लिए इकोनॉमिक एस्पेक्ट का बहुत फ़ायदा है, क्योंकि अब हम ज़्यादा से ज़्यादा कोवैक्सीन को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। पहले यूके में अगर नहीं था, परमिशन नहीं थी वैक्सीन की लिस्ट की, तो सिंपल सी बात है हमारा जो कोवैक्सीन का एक्सपोर्ट है उतना ज़्यादा नहीं होगा। तो इससे इकोनॉमिक एस्पेक्ट ये एस्पेक्ट ये होता है कि हमारा जो ट्रेड है फॉर वैक्सीन ये बढ़ जाएगा, राइट, यही फ़ायदा रहता है। वैसे ही डब्ल्यू एच ओ भी अप्रूवल दे दे, डब्ल्यू एच ओ ने तो अप्रूवल दे ही दी है कोवैक्सीन को इमरजेंसी नोट के लिए, तो इससे हमारा ट्रेड का और ज़्यादा फ़ायदा होगा, एक्सपोर्ट में और ज़्यादा फ़ायदा होगा। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है monitoring Chinese asset in Indian Ocean, chief of naval staff admiral Karambir Singh कहते हैं नेवी को said that Navy was monitoring the Chinese naval and maritime asset deployed in the Indian Ocean region। ठीक है, अब चाइना तो हमेशा डोमिनेंस दिखाने में रहता है, साउथ चाइना सी में हो, इंडियन ओशियन रीजन में हो, उसी के लिए तो क्वाड जैसे ग्रुप बनाए गए हैं, ऑकस जैसे ग्रुप बनाए हैं। क्वाड और ऑकस क्या काम करता है कि इंडो पैसिफिक रीजन, यानी कि मतलब इंडियन ओशियन और पैसिफिक ओशियन वाले रीजन जहां से सबसे ज़्यादा मैरीटाइम ट्रेड होता है, उसको फ्री और नेविगेबल बनाना। हाल ही में गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव किया गया, और ये थर्ड एडिशन है जीएमसी का 2021 में, being hosted by Indian Navy. और उसमें जो इंडियन ओशन के लिटोरल देश है ना, उन्होंने भी पार्टिसिपेट किया। अभी ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्टली पूछा जाएगा geography में, मैप बेस्ड क्वेश्चन डायरेक्टली ये हो सकता है, तो इसको हम डिस्कस करते हैं। और हाँ, अभी तक यहाँ तक वीडियो देख चुके हैं तो वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को यार लाइक करो लगातार, क्योंकि वीडियो को लाइक इसलिए है क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करोगे तो उसी के बेसिस पर हम कल भी वीडियो इसी टाइम पर आपको बनाएंगे। ठीक है, आप ही लोगों के लिए ये टाइम चेंज किया है। पहले हमारी वीडियोस 10 बजे आया करती थी, अब हमारी वीडियोस मतलब ऑल ओवर इंडिया में अगर हिंदू न्यूज़पेपर कंप्लीट देखना चाहते हो तो सबसे पहले pr publication चैनल टाइप करो, आपको हिंदू न्यूज़पेपर सबसे पहले मिलेगा, कंप्लीट मिलेगा। इसमें इवन नोट्स भी मिलेंगे, ये वाले जो हम शो कर रहे हैं। जीएमसी होता क्या है फिर? सबसे पहले थर्ड एडिशन है गोवा मैरीटाइम कॉन्क्लेव का 2021 में। ये शुरू हुआ था 7 से 9 नवंबर 2021 में under the aegis of Naval War College Goa में। The GMC is Indian Navy outreach initiative. Indian Navy का ही ये इनिशिएटिव है, बट ये मल्टीनेशनल प्लेटफॉर्म है, मतलब इसमें बहुत सारे देश होंगे। जनरली ऐसे देश जो इंडियन ओशियन रीजन में लिटोरल स्टेट्स हैं, जैसे Thailand, Malaysia, Maldives, Indonesia, Madagascar, Comoros, Bangladesh, ये देश पार्टिसिपेट करेंगे, इनकी नेवी पार्टिसिपेट करेगी। और किस तरह से आगे अगर कोई ऐसा कॉम्बैट होता है तो एक दूसरे नेशन से क्या हम सीख सकते हैं, कैसा एक्सपीरियंस रहेगा, वो हम डिस्कस करेंगे। द थीम, इस साल की थीम क्या है? Maritime security and emerging non traditional threats, right. Generally Indian Ocean को सिक्योर करने के लिए ऐसे कॉन्क्लेव्स होते रहते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे high court seeks government response to plea on controlling dengue. Delhi high court ने क्या कहा ट्यूसडे को दिल्ली गवर्नमेंट से कि आप ये बताइए डेंगू को कंट्रोल करने के लिए क्या कर रहे हैं। लगातार डेंगू का जो डेटा है वो बढ़ रहा है, बहुत सारे लोगों में ये फैल रहा है। तो यहाँ पर से और कुछ ज़्यादा नहीं करेंगे, दिल्ली के लोगों जो हैं वो सावधान रहें। और बात करेंगे डेंगू, डेंगू किससे फैलता है, ये भी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है UPSC में, क्योंकि बहुत बार डेंगू फैल रहा है तो एक पब्लिक कंसर्न हो जाता है। Dengue, dengue is a mosquito borne tropical disease caused by dengue virus genus flavivirus. Several species जो मॉस्किटो की है within the genus Aedes, Aedes aegypti के जीनस से ही ये डेंगू फैलता है, जनरली मॉस्किटो से होता है। ये वही मॉस्किटो है जो चिकनगुनिया, येलो फीवर या जीका इन्फेक्शन फैलाता है, उसी से डेंगू भी होता है। क्या जीका इन्फेक्शन फैलाने वाले मच्छर से डेंगू हो सकता है? यस, आंसर है यस। क्या येलो फीवर? यस। ठीक है, तो ये पूछा जाएगा। सिम्टम्स क्या हैं? High fever, severe headache, pain, severe bone joint muscle pain ये होता है। और dengue infection is done with a blood test, no specific medicine to treat dengue infection के लिए कोई अभी पर्टिकुलर वैक्सीन नहीं है। स्टेटस क्या है?
लाखों जो डेथ होती है डेंगू से पर ईयर, और डब्ल्यू एच ओ एस्टिमेट करता है कि 29 करोड़ जो डेंगू वायरस है इन्फेक्शन पर ईयर फैल रहा है, और इंडिया ने रजिस्टर किया है 1 लाख डेंगू के केसेस 2018 में, राइट। कंट्रोलिंग डेंगू यूज ये using bacteria. Recently, researchers from the World Mosquito Program have used mosquito infected with Wolbachia bacteria to successfully control dengue in Indonesia. Indonesia में सक्सेसफुली ये एक्सपेरिमेंट हो चुका है। बैक्टीरिया का नाम क्या है? वुलबाचिया बैक्टीरिया, इससे डेंगू। तो आपसे डायरेक्टली क्या पूछा जाएगा, recently the term Wolbachia bacteria seen in the news, it is use to curve the और it is used to prevent the prevent the particular disease. कौन सी होगी? आपका नाम दे देंगे, dengue, malaria, chikungunya, Zika virus. तो आपको डायरेक्ट आंसर करना है डेंगू, राइट। मेथड भी है कि the scientist infected some mosquitoes with Wolbachia. अब साइंटिस्ट क्या करेंगे, कुछ मच्छरों को पकड़ेंगे, उन पर बैक्टीरिया इंजेक्ट करेंगे and then release them in the city, और फिर उसको कहाँ छोड़ देंगे, शहर में छोड़ देंगे, where they bred with local mosquitoes until nearly all the mosquitoes in the area were carrying the Wolbachia bacteria. This is called the population replacement strategy. यहाँ पर कुछ मच्छरों को पकड़ा जाएगा, उन पर इंजेक्ट किया जाएगा बैक्टीरिया, उनको छोड़ा जाएगा और ये तब तक चलता रहेगा जब तक वो मच्छर सभी मच्छरों में वोलबैचिया बैक्टीरिया ना फैला दें। 27 मंथ के बाद researcher found that incidence of dengue was 77% lower in areas. और उस जगह पर, इंडोनेशिया की उस जगह पर देखने को मिला सत्ताईस महीने बाद कि जो डेंगू के केसेस हैं 77% कम हो चुके हैं। तो वोलबैचिया बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, वो किस बीमारी से रिलेटेड है? डेंगू, ठीक है, वो किस बीमारी से रिलेटेड है? डेंगू। बट मैं डेंगू की वैक्सीन के बारे में भी डिस्कस करूंगा जो हाल ही में न्यूज़ में रही है। तो मैं ट्राई ये करता हूं कि एक साल के अंदर जितना भी करंट अफेयर की न्यूज़ है जिसमें भी डेंगू पूछा गया है या डेंगू से जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो आपको डिस्कस कराऊं। Dengue vaccine C Y D T D V और Dengvaxia was approved by US Food and Drug Administration 2019 में। तो डेंगू की वैक्सीन भी बन गई है और यूएस के एफडीए ने इसको अप्रूवल दे दी है। और ये पहली डेंगू वैक्सीन है जिसको रेगुलेटरी अप्रूवल मिल गया या रेगुलेटरी नोड मिल गया यूएस से। इसका नाम है C Y D T D V, side T D V, ठीक है। और इसको डायरेक्टली डेंगवैक्सिया भी कह सकते हो, ठीक है। डेंगवैक्सिया बोलो या C Y D T D V बोलो, तो मैं कहूँगा डेंगवैक्सिया आप डायरेक्टली कर सकते हो कि डेंगू की वैक्सीन है तो Dengvaxia. Basically a live attenuated dengue virus which has to be administrated in the people of age 9 to 16, ठीक है। तो ये पूरा हमने डेंगू का भी कर लिया है। नाउ अब बात करते हैं हम सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि यार भाई साहब पेड़ गिरा रहे हो तो पेड़ मत काटो, ठीक है। बट यहाँ पर बात क्या की गई, किस सरकार से बोला गया। सबसे पहला तो ये क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, जनरल स्टडीज पेपर वन geography में डायरेक्टली पूछा जाएगा मैच द फॉलोइंग में कि मुल्ला पेरियार डैम किस स्टेट में सिचुएटेड है, तो आंसर हो जाएगा केरल। आंसर क्या हो जाएगा, केरल। अब कुछ जो जिले हैं साउदर्न डिस्ट्रिक्ट में आते हैं मुल्ला पेरियार के, जो कि है तमिलनाडु। तो इसलिए अगर कोई बोलेगा मुल्ला पेरियार डैम कहाँ पर लोकेटेड है, केरला बोलोगे आप। बट इसको जो मेंटेन करता है वो कौन करता है, तमिलनाडु करता है। मेंटेन या ऑपरेट कौन करता है, तमिलनाडु। तो ये क्वेश्चन भी डायरेक्टली पूछा जाएगा। तो अभी केरला सरकार ने ये बोला कि यार हमें एक नया डैम बनाना है, क्योंकि जो मुल्ला पेरियार डैम है 126 साल पुराना हो चुका है, तो अब इसका उम्र हो चुकी है, तो इसको डीकमीशन कर देना चाहिए। देखो डायरेक्टली बोल रहा है, केरला सरकार ने बोला कि हमें एक नया जो ये पुराना डैम है उसको डिकमीशन करो, नया डैम लाओ। और देखो ऑपरेटेड बाय तमिलनाडु, जो मैं बता रहा था वही चीज़ यहाँ पर देखने को मिला है। और उन्होंने ये बोला कि धीरे धीरे जैसे क्लाइमेट चेंज आएगा, ये डैम बहुत ज़्यादा पुराना हो चुका है, तो ऐसा ही 2021 में फरवरी में उत्तराखंड में फ्लड आया था, चमोली डिजास्टर आ चुका था, वहाँ भी बहुत सारे जो डैम हैं 100 साल से ऊपर हो चुके हैं। तो इसलिए केरला सरकार ये कह रही है कि हमें एक नया डैम चाहिए और पर्टिकुलर नए डैम बनाने के लिए पेड़ को भी काटा जाना चाहिए, ठीक है। तो ये यहाँ से सिर्फ geography बेस्ड आपको क्वेश्चन और आंसर करना है। चलिए अब बात करते हैं आज के एडिटोरियल्स की। सबसे पहला जो एडिटोरियल है वो है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में फिशरमैन का इश्यू। हाल ही में क्या हुआ, Indian fisherman was killed in firing by PMSA, मतलब पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी ने 7 नवंबर को गुजरात कोस्ट में एक फिशरमैन को गोली मार दी। अब ये पिछले छः सालों में पहली बार ऐसा किलिंग देखने को मिल रही है, अभी तक तो सब शांत थे। Six other fisherman have reported been detained, कुछ छः से ज़्यादा मछुआरों को पकड़ा गया है, एक इंजर्ड भी है। और बहुत सारे हमारे डेटा तो ये भी कहते हैं, मंडे में, मंडे को ये कहा गया, मिनिस्ट्री ऑफ जो एक्सटर्नल अफेयर है, पाकिस्तानी डिप्लोमेट को बुलाया और उन्होंने कहा कि यार ये जो चल रहा है ना ये फिशरमैन का इश्यू, इस पर इन्वेस्टिगेट कीजिए आप। और इवन गुजरात सरकार तो ये भी कहती है कि टोटल 345 ऐसे मछुआरे हैं from the state were lodged in Pakistan jail as on the December 2020 से ही 345, मतलब साढ़े तीन सौ मछुआरे पाकिस्तानी जेल में सड़ रहे हैं। दूसरा नेशनल फिश वर्कर फोरम ये कहता है 558 इंडियन फिशरमैन पाकिस्तानी जेल में है। अलग अलग डेटा कहता है। ओवरऑल हमें एक मुद्दा यहाँ पर ये समझ में आया कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में भी फिशरमैन इशू है, तो इसको अगर सॉल्यूशन कोई पूछे तो dialogue is one of the solution, ठीक है, dialogue partnership is one of the solution.
हालांकि सिमिलर डिस्प्यूट हमें कहाँ देखने को मिलता है, इंडिया और श्रीलंका के बीच में, ठीक है। भारतीय श्रीलंका ये एक्यूजिशन लगाती है भारत में कि भारत जो है बॉटम ट्राउलिंग का यूज़ करती है। अब बॉटम ट्राउलिंग ऐसा जाल होता है जो छोटी-छोटी मछलियों को भी पकड़ देता है। अगर उसको आप डालोगे नदी में तो आप वो ऐसी भी मछलियाँ लेके आएगा जो कि बहुत छोटी है, बहुत छोटी मछलियाँ, उनको भी पकड़ के वो लाता है, ठीक है। और एट द एंड पहला तो यही है, और उसके बाद रैंडम से फैक्ट दिए गए हैं कि पाकिस्तान ने एग्रेसिवली स्पॉन्सर किया है वायलेंस को, टेररिस्ट को ट्रेन किया है, ये सब चीज़ें। तो इसका सॉल्यूशन क्या है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, एक तो ये याद रखो फिशरमैन का डिस्प्यूट बना हुआ है हाल में, जो करंट की न्यूज़ है, और इसका सॉल्यूशन है dialogue partnership is one of the solution, ठीक है। तो पहला हमने कर लिया है। चलिए अब बात करते हैं सेकंड की। सेकंड आर्टिकल बहुत सिंपल है, सुप्रीम कोर्ट का। सुप्रीम कोर्ट ने क्वेश्चन उठाया to the tardy progress in the ongoing probe into the October 3 violence during a farmer protest. अब क्या हो रहा था, यूपी में लखीमपुर खीरी जिला है, किसान प्रोटेस्ट करके अपने घर को जा रहे थे, तो वहाँ पर Ashish Mishra state of home affairs और उनके बेटे का काफिला आता है और बहुत सारे किसानों पर गाड़ी चढ़ाई जाती है, बहुत सारा वायलेंस होता है, बहुत सारे किसान, बहुत सारे जो पुलिस फोर्सेस के मेंबर हैं वो मारे जाते हैं। बात यहाँ पर यह आती है कि बहुत ज़्यादा डिले हुआ, तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ज़्यादा प्रेशर डाला यूपी की सरकार में, यूपी की पुलिस में कि आप डायरेक्ट एक्शन लीजिए, आप मुझे रिपोर्ट दीजिए 24 घंटे के अंदर। तो डायरेक्टली हम यहाँ पर से इस पर्टिकुलर न्यूज़ से ये समझ सकते हैं कि किसी पर्टिकुलर जगह में अगर हमारी सरकार के ही लोग उसमें शामिल हैं तो उनमें से कौन सी ऐसी बॉडी होगी जिसके पास अथॉरिटी है कि इंटरवीन कर सके। तो एट द एंड आपका सॉल्यूशन क्या होना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट होना चाहिए। तो पूरे आर्टिकल में वही चीज़ लिखी गई है, it would be in public interest to have judicial mind monitoring the probe. अब जांच जो होगी उसको पब्लिक डोमेन में रखा जाना चाहिए ताकि लोगों के ये सामने आ सके, और ये एक पब्लिक इंटरेस्ट का मुद्दा हो चुका है। वही रैंडम से नाम है आशीष मिश्रा, इन ये सब चीज़ें ट्रांसपेरेंसी नहीं है, मजिस्ट्रेट के पास ले गया गया ये नहीं। तो पूरा मुद्दा एट द एंड यही आता है कि सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन कर सकती है पर्टिकुलर ऐसे केसेस में। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल बात करते हैं बीजेपी से। बीजेपी की क्या हम पॉलिटिकल या क्रिमिनल न्यूज़ डिस्कस करेंगे? नो, तो इसको स्किप करो, इसके ना ही नोट्स बनाने हैं ना ही कुछ। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल है इंडिया को ज़रूरत है लाइफ कोर्स इम्यूनाइजेशन की। क्यों? कोविड नाइन्टीन से पहले अगर कोई वैक्सीन की बात करे तो लोगों के मन में क्या आता था कि हाँ पोलियो के टीके लगाने थे, इसके बच वो सिर्फ बच्चों के लिए थे, क्योंकि यार एडल्ट के लिए भी तो वैक्सीन है ना। अगर कोवैक्सीन लग रही है, कोविशील्ड बच्चों के लिए तो बाद में आई, मेन है एडल्ट के लिए। तो सबसे पहली अगर वैक्सीन बोलूँगा 1798 में अवेलेबल हुई स्मॉल पॉक्स के लिए, फिर जो हुई एक्सपांडेड प्रोग्राम ऑन इम्यूनाइजेशन पूरे वर्ल्ड नाइनटीन सेवेंटीज़ में शुरू हुआ, भारत ने भी 1978 में शुरू किया गया। चिल्ड्रन को वैक्सीन देना, एडल्ट को वैक्सीन देना, पर एडल्ट के लिए वैक्सीन कोई ऐसा जारी नहीं था, जनरली चिल्ड्रंस को होता था। कोविड नाइन्टीन जो वैक्सीन है एक एक्सेप्शन की तरह बोला गया है एडिटोरियल ने, जो कि एडल्ट्स के लिए ज़्यादा फोकस की गई रेदर देन चिल्ड्रंस में, ठीक है। और कहीं ना कहीं कुछ रैंडम से एग्जांपल 2005-2006 में जापानीज इंसेफेलाइटिस हुई, स्वाइन फ्लू हुआ, तो धीरे धीरे इस पर एडल्ट पे ज़्यादा फोकस किया गया, ये वैक्सीन एडल्ट को लगनी चाहिए। तो जब भी मैं अब एन टी एन तगी बोलूँगा तो वो होगा national technical advisory group on immunisation, और दूसरा वीडीपी बोला जाएगा तो वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़, मतलब वैक्सीन लगा के वो बीमारी सही हो सकती है। तो एट द एंड हमारे कुछ चीज़ें हैं, कुछ पॉइंट ऐसे मैंने हाईलाइट किए हैं जो आपके UPSC MAINS में यूज़ हो सकते हैं जनरल स्टडीज़ पेपर 2 हेल्थ वाले सेक्शन में कि क्या करना चाहिए इम्यूनाइजेशन में, क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले तो आप यही कहोगे इम्यूनाइजेशन एजेंडा 2030 स्टार्ट करना चाहिए, ठीक है। इम्यूनाइजेशन एजेंडा 2030 स्टार्ट करना चाहिए, which has emphasized the countries should consider extending the benefit of vaccine to all age group, जिसमें ये मुद्दा रहेगा कि इम्यूनाइजेशन जो प्रोग्राम है वो सभी एज ग्रुप को हेल्प करे, पहला, ठीक है, इम्यूनाइजेशन एजेंडा 2030 फुलफिल करना चाहिए। दूसरा है एजुकेट, पब्लिक को एजुकेट करना चलती चाहिए, हेल्थ केयर प्रोवाइडर होने चाहिए, अ, उनको ट्रेनिंग देनी चाहिए, दो पॉइंट हो गए। तीसरा ये है एडल्ट वैक्सीनेशन स्ट्रेटजी शुरू करनी चाहिए, एनतगी को एक्सपांड करना चाहिए एडल्ट वैक्सीनेशन के लिए, वीपीडी सर्विलांस होना चाहिए, ठीक है, मतलब ऐसी दवाइयाँ, ऐसी बीमारियाँ जो वैक्सीन से सही हो सकती हैं उसके लिए सर्विलांस डेटा तैयार करना चाहिए। और childhood vaccination programme is among the best performing government health programmes in India. तो ये भी एक ऑप्शंस हैं, ये भी एक सॉल्यूशंस हैं। अब बात करते हैं आज के ओपेड पेज की। हमारा ये वाला और ये वाला आर्टिकल हम डिस्कस नहीं करेंगे, हम बात करेंगे इस आर्टिकल की। यहाँ पर पूरे आर्टिकल में जवाहरलाल नेहरू जी के बारे में बताया गया है कि ये सॉफ्ट पावर जो थी भारत की, देखिए दो पावर्स होती हैं, हार्ड पावर या सॉफ्ट पावर। सॉफ्ट पावर जो जनरली बिना किसी दबाव के कोई देश ऐसे ही भारत के फेवर में हो तो उसे सॉफ्ट पावर कहेंगे। जैसे बुद्धिज़्म अगर हम टूरिस्ट सर्किट बना रहे हैं तो श्रीलंका के लिए हमारी अपनी अलग इमेज बनेगी, तो ये होती है सॉफ्ट पावर। जब भी हम अफ्रीका जैसे देशों में कोई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करते हैं तो प्रेफर ये करते हैं कि वहीं के लोग काम करें रेदर देन इंडिया के लोग उस जगह पर इंडिया के मजदूर आके काम करें, ऐसा नहीं चाहते हैं। बल्कि चाइना अपने ही मजदूर खुद लेके आता है, वहाँ डेवलप करता है, अपने लोगों का फ़ायदा कराता है। तो इसे सॉफ्ट पावर हम कहते हैं कि भारत की इमेज बढ़ जाती है उस देश के लिए।
तो जवाहरलाल नेहरू के बारे में यूनिक सी चीज़ दी गई है, तो यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू के बारे में मालवंकर है, गांधी जी है, इसके बारे में हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है। हम आज से डेली के बेसिस पे प्लेसेस इन न्यूज़ देखिए कौन-कौन से वीडियोस आने वाली हैं लगातार। अब सिर्फ हम 2022 पर फोकस करेंगे, फिफ्थ जून 2022। अभी भी हमारे पास कितने महीने हैं? नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई और जून, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ महीने हैं। लगातार आठ महीने पढ़ो तो आराम से कोई भी एग्ज़ाम, UPSC तो यार छोड़ो, कोई भी एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा अगर आठ महीने कंसिस्टेंट पढ़ते हो तो। सभी लोग आज कमेंट बॉक्स में एक प्रॉमिस करो, ठीक है, pr publication से, मुझसे, कि आप कंसिस्टेंट होके पढ़ोगे। कोई गलत एक्टिविटीज़ में लगे हुए हो, टाइम वेस्ट कर रहे हो। गलत एक्टिविटीज़ का मतलब ये होता है कि टाइम वेस्ट करना, ठीक है। आप ज़्यादा घूम रहे हो, ज़्यादा इंस्टाग्राम को ज़्यादा टाइम दे रहे हो, अपनी प्रायोरिटी आपने कुछ दूसरी बनाई हुई है तो उसको कम करो, ज़्यादा फोकस करो पढ़ाई में। और इस बार UPSC PRELIMS 2021 क्लियर नहीं हुआ तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई बड़ी बात, बिग डील नहीं है यार ये। लोग तीसरे चौथे अटैम्प्ट में अपना कंसिस्टेंसी, कोई कि, किसी का फर्स्ट में PRELIMS हो जाता है, दूसरा तीसरा चौथा PRELIMS निकलता ही नहीं है, पांचवें में टॉप करता है वो। अगर वो भी सिमिलर आपके जैसे सोचेगा तो कैसे चलेगा काम, है ना। बहुत सारे आपने टॉपर्स ये देखे होंगे, पहला PRELIMS क्लियर किया, MAINS फेल हो गया, फिर PRELIMS PRELIMS PRELIMS, तीन बार PRELIMS फेल हो गया, और पांचवें बार जब उसने दिया PRELIMS भी क्वालिफाई, MAINS भी, और फिर वो टॉप कर गया, आईपीएस बन गया। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं यार जो अपनी कंसिस्टेंसी लगाकर और सिर्फ एक PRELIMS फेल होने या तीन PRELIMS फेल होने से हारता नहीं है। UPSC आपने डिसाइड किया तो UPSC करो, ठीक है, जब तक है तब तक UPSC करते रहो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ करते हैं, NSA Doval meets Tajik Uzbekistan counterparts. Middle Asia की बात करते हैं, एक तो वेस्ट एशिया, मिडिल एशिया में उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान ये सब हैं, और जनरली यहाँ पर ये फोकस किया गया आ, भारत ने Afghanistan was the major focus of discussion. Afghanistan में जो तालिबान का इश्यू चल रहा है उस पर ही ज़्यादा बात की गई एनएसए डोभाल ने मिडिल एशिया के देशों के साथ, ठीक है। मिडिल एशिया के देश फ़ायदा करते हैं यूरोपियन कंट्रीज़ को आ, से पूरा मैच करने में, ठीक है, डायरेक्टली लिंक कर सकते हैं मिडिल एशिया से, पाइपलाइन आ सकती है, इसलिए मिडिल एशिया के देश अपने आप में इम्पोर्टेंट हैं भारत देश के लिए। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ करते हैं NHRC. NHRC topic for debate raises a furore. देखिए एनुअल डिबेट हमेशा चलता है सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस का, जो कि सीएपीएफ का एक annual competition, annual debate competition शुरू किया गया, ऑर्गेनाइज करवाया एनएचआरसी ने।
Are human right a stumbling block in fighting evils like terrorism और नक्सलिज्म? क्या कहीं ना कहीं जो मानव अधिकार हैं क्या वो नक्सलिज्म को रोकने के बीच में आते हैं? कभी-कभी क्या होता है ना, जम्मू एंड कश्मीर में आप सबको पता होगा, आपने ये देखा होगा, बहुत सारे लोग पत्थर फेंक रहे हैं, पत्थर मार रहे हैं, पत्थर मार रहे हैं, एक दूसरे को पत्थर मार रहे हैं। और फिर क्या होता है, आर्मी पर्सन एक पत्थरबाज को अपनी गाड़ी पे बिठाता है और पूरा घुमाता है। तो ह्यूमन राइट वाले आ जाते हैं उस चारों ओर कि आपने ये कैसे कर दिया। अब यार आपको नक्सलिज्म भी रोकना है, जो पत्थर मार रहे हैं उनको भी पनिशमेंट नहीं देना है, ठीक है। तो पूरा डिबेट का यही था, पूरा डिबेट, क्या नक्सलिज्म या टेररिज्म को <clears throat> रोकने के लिए ह्यूमन राइट बीच में आ रहा है या ब्लॉकिंग सिस्टम का काम कर रहा है, ठीक है। तो एनएचआरसी यहाँ से कर लेते हैं ये क्या है। नाउ बात करते हैं एनएचआरसी की, national human right commission. GS prelims, GS two statutory body में ये पूछा जाएगा। न्यूज़ क्यों रही है एनएचआरसी की कि हाल ही में जो माइग्रेंट वर्कर की डेथ हुई है उस पर एनएचआरसी ने काम करना शुरू किया। एनएचआरसी एक स्टेचुरी बॉडी है। स्टेचुरी बॉडी का मतलब जो एक ऐसी बॉडी जो लोकसभा राज्यसभा में बिल पास होता है और उसके बाद प्रेसिडेंट के पास साइन होता है, उसे स्टेचुरी बॉडी कहते हैं, ठीक है। स्टेचुरी बॉडी लोकसभा राज्यसभा में बिल पास होगा तब। एनएचआरसी स्टेब्लिश हुआ था बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानबे को under the protection of human right act 1993। इसी एक्ट में स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन भी बनता है और कमीशन एक मल्टी मेंबर बॉडी है जिसमें एक चेयरपर्सन होगा, पाँच मेंबर होंगे। और एनएचआरसी में पहले चेयरपर्सन ऐसा था कि सिर्फ retired chief justice of India हो सकते थे, बट चेयरपर्सन अब रिटायर्ड चीफ जस्टिस के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज भी हो सकते हैं। अपॉइंटमेंट कौन करेगा? रा, अपने राष्ट्रपति जी, जो कि अपने फर्स्ट सिटीजन है भारत के, और इनका जो इम्पीचमेंट है कौन से आर्टिकल में लिखा है ये सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। चलिए मैं डायरेक्टली बता देता हूँ आपको, ऑप्शन बता रहा हूँ, ठीक है, डायरेक्टली नहीं बता रहा हूँ क्योंकि सभी लोगों को कमेंट करना यार, इतने सारी चीज़ें आप देखो, कुछ मेहनत हम कर रहे हैं, कुछ आप देखोगे तो आपको याद होगा बैक एंड में, बैक एंड में आपको वो चीज़ें याद रहेंगी। तो आर्टिकल 60, 61, 62 या 63, मैं इतना हिंट तो दे ही दे रहा हूँ ना, डायरेक्ट बताने से अच्छा आप खुद सर्च करेंगे तो आपको याद रहेगा कि राष्ट्रपति जी का जो प्रेसिडेंट का जो इम्पीचमेंट है कौन से आर्टिकल में लिखा है, 60, 61, 62 या 63। अब क्या होता है, एक छः मेंबर की बॉडी होती है जो इन चेयरपर्सन या दूसरे बाकी पाँच मेंबर को चुनती है। उसमें प्राइम मिनिस्टर हेड होते हैं, स्पीकर ऑफ लोकसभा। कभी-कभी यही क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एनएचआरसी के ये चेयरपर्सन दूसरे मेंबर को अपॉइंट करने के लिए जो कमेटी होती है, छः मेंबर की कमेटी, उनमें कौन-कौन होते हैं? PM, speaker of Lok Sabha, deputy chairman of Rajya Sabha, leader of opposition in both the houses of parliament या यूनियन होम मिनिस्ट्री। तीन साल का टर्म होता है या सत्तर साल का एज रहेगा। आप कहोगे सर तीन साल नहीं है, ये पाँच साल होगा। नहीं, आप नई एडिशन पढ़िए, नया जो सुधार किया गया है 2019 में। अब बात करते हैं कुछ वर्ल्ड लेवल की जो न्यूज़ है।
चाइना क्या, चाइना ने हाल ही में क्या कर रहा, पाकिस्तान को एक वॉरशिप दी, नेवल वॉरशिप दी, जो कि इंडियन ओशन में वो डिप्लॉय करने वाला है। इससे जो पाकिस्तान की जो नेवल कैपेबिलिटीज़ हैं वो कहीं ना कहीं बढ़ी हैं। अब धीरे धीरे वही है यार, चाइना ने ऐसा क्यों किया? सिंपल सी बात है, इंडियन ओशियन रीजन में चाइना यही चाहता है कि वो कंटेन करे या वो डोमिनेट करे। तो इसी के चलते हुए जो भारत का एनिमी एलियन है पाकिस्तान, उसको पाकिस्तान एक वॉरशिप दे दी गई। The delivery of the Type 054A frigate is the latest example of increasingly close military cooperation, uh, which many Chinese and Pakistani analysts see aimed at bolstering Pakistan capabilities in effort to, to balance India in the region. Simple सी बात है, इंडियन ओशन रीजन में इंडिया को बैलेंस करने के लिए चाइना ऐसे कदम उठा रही है। ठीक है, नाउ नेक्स्ट है ताइवान से China capable of air sea blockade of island. Taiwan ने यह बोला कि चाइना जो डोमिनेट कर रहा है हमारे ऑटोनोमस रीजन में, वो हमको समुद्र के रास्ते से भी ब्लॉक कर सकता है और एयर के भी। Beijing beefing up its ability to launch amphibious assault. Amphibious assault का मतलब सीज के रास्ते भी और एयर के रास्ते भी। ठीक है, बेलारूस पोलैंड के बीच में स्टैंड ऑफ चला और बहुत सारे जो माइग्रेंट है वो फंस गए। ठीक है, आ, दूसरा क्या है, बांग्लादेश ने क्या करा, फॉर्मर अपने चीफ जस्टिस को ग्यारह साल के लिए जेल में डाल दिया। और बहुत सारे ये भी कह रहे हैं कि करप्शन का चार्जेस था और अपोजिशन लीडर कह रहे हैं यार पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। पर एक मैं कहूँगा यार, भारत में तो सुप्रीम कोर्ट जो है आर्टिकल 124 में लिखा गया है, है ना, सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 124 में लिखा गया है, कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है। बट किसी इतनी बड़ी कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट के लिए बांग्लादेश में सिंपल सी बात है, ऐसा हटाना एक राज्य के लिए, नेशन के लिए अच्छी बात नहीं है। ठीक है, Facebook whistle blower fears the metaverse, ठीक है, आपके लिए ये काम की नहीं है। फिर आती है आपकी बिजनेस की news. Oil rises again as lifting of US travel curbs boost demand. ठीक है, JP Morgan Chase says global oil demand almost back to pre pandemic level. अब डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं, ओपेक कंट्रीज़, वो सप्लाई कट कर रही हैं। सप्लाई कट होंगी तो इससे पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस बढ़ेंगे और उनके देशों को फ़ायदा होगा, क्योंकि मेजोरिटी ऑफ जो रेवेन्यू होता है उनका ऑयल से ही आता है। एम आर एफ नेट डाइव्स, ये कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं आपके, आप लोगों के कमेंट की। नाउ कुछ यहाँ पर ये हैं, in which course I would get the analysis of my daily answer.
Sir because I guaranteed 60 batch आप ज्वाइन कर सकते हैं। Aedes aegypti mosquito responsible for Zika virus, बहुत बढ़िया। तो आज का जो एंड कोड हमारा रहेगा गुड मॉर्निंग, ठीक है, गुड मॉर्निंग ही आपको एंड कोड रखना है। इससे पता चलेगा कि किन किन बच्चे ने कंसिस्टेंसी दिखाई है, उस पर हम ज़्यादा फोकस भी करने वाले हैं। और आगे बढ़ने से पहले आप 7505134891, ठीक है, लेट नहीं करना और इनिशिएटिव ले रहे हो, अभी टाइम वेस्ट कर रहे हो जब भी ये वीडियो सुन रहे हो, ठीक है। Guaranteed 60 batch life time 2 साल के लिए ये वैलिड रहेगा, 2 साल तक लाइव क्लासेज रहेंगी, सभी जीएस के नोट्स, सभी जीएस के पीडीएफ प्लस हमारी phone guidance plus current affair, यानी कि 13 महीने का करंट अफेयर आपको मिल जाएगा। शेड्यूल नहीं बना पा रहे हो, जॉब कर रहे हो, सेल्फ स्टडी कर रहे हो, फिर भी आपके लिए हेल्पफुल है गारंटेड 60 बैच। सिर्फ 5 दिन बचे हैं डिस्काउंट के लिए, सिर्फ 2499 रुपीज़ का है और बहुत सिंपल है ट्रांजैक्शन करना। आप PLYSTORE पर जाके PR PUBLICATION APPLICATION डाउनलोड करो, वहाँ से परचेज कर सकते हो, या डायरेक्टली Google pay phone पे करके 7505134891 में डायरेक्टली पेमेंट करके हम आपको क्या करेंगे, एक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर देंगे। मैं आपको शो करता हूँ। यहाँ पर गारंटीड 60 बैच एक व्हाट्सएप ग्रुप की तरह है, जहाँ पर सभी लोगों को, जैसे ये ऐड किया है ना आप लोगों को, जैसे यहाँ पर मैं शो करता हूँ, ये देखिए इन सब बच्चों को ऐड किया है, वैसे ही आप लोगों को ऐड किया जाएगा। यहाँ पर आपको एक तो लक्ष्मीकांत के 38 लेक्चर फ्री में मिलेंगे, ठीक है, ancient history का पूरा कोर्स मिलेगा, ये देखिए लिंक के साथ साथ, और उनकी जो, अ, पीडीएफ है वो भी आपको मिल जाएंगी, पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी यहाँ पर। और उसके साथ साथ आपको यहाँ पर मिलेगा, अ, जो करंट अफेयर, हाँ 13 महीने के करंट अफेयर, उसके साथ places in news, critically endangered, central government, ये सब चीज़ें। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही करेंगे। Thank you, have a nice day.